Welcome back dear students. Last 10 days strategy for your upcoming exam क्या होना चाहिए, चलिए अब बस पे बात करते हैं। सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई हो कि आप एक बहुत अव्वल दर्जे का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं जो कि आपकी रियल मायने में ज़िंदगी बदल सकता है। तो इस माहौल में किसी भी हालत में गिव अप करने का तो सोचने का दरकार ही नहीं है। अगर आप हमारे सारे स्ट्रेटजी वीडियोस को अभी तक सुनते आए हैं तो आपको समझ में आ गया होगा कि अभी तक मैंने क्या-क्या गाइड करके आपको करवा दिया। कि मैंने बोला पैसे में मैथ सॉल्व कर लेना, समरी नोट्स हर चैप्टर का बना लेना, पार्ट टेस्ट दे देना जो हमारे एसजेसी का मॉक टेस्ट सीरीज़ का पार्ट वन था, फेज़ वन था वो। तो ये काम हमने फेज़ वन तक आपका करवा लिया। फिर फेज़ टू में हमने आपको बोला कि मॉडल क्वेश्चन पेपर दे देना और पास्ट ईयर पेपर सारा सॉल्व करना, ट्रेंड एनालिसिस करना सारे पेपर्स का, जिससे आपको इंसाइट मिले, बर्ड आई व्यू मिले, और फिर फुल टेस्ट देने आना। तो यहाँ तक आपका सेकेंड स्टेज ऑफ रिवीजन हो चुका है। तो अब what next, what next, what next is very very simple. It's more to enjoy now, less to stress out. What next is you should now sit back and prepare your summary notes to an extent that it includes all your mistakes that you have done while going through all these stages, and it should include all the relevant or very very tricky questions where you get stuck with page number. ठीक है कि कहाँ पर वो मिलेगा। इफ पॉसिबल टॉपिक वाइज ही टॉपिक के जगह जगह मार्क किया हुआ है कि इतना क्वेश्चन है जो मुझे हर बार दिक्कत दे रहा है, जो मेरे से एक बार में होता नहीं है। और उस क्वेश्चन में भी इंश्योर करना है कि वो एरिया मार्क्ड हो जहाँ पे आपको दिक्कत होता है, और आंसर में भी वो एरिया मार्क्ड हो जहाँ पे आपको दिक्कत होता है। यूज भर भर के highlighters, colourful pens, pencils to do this smart work in your preparation. ठीक। सेकेंड नंबर, ये समरी नोट्स के बाद इस समरी नोट्स को रिवाइज करोगे। रिवाइज करने का दो तरीका होता है, एक उसी को लेके फिर से घबड़ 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 करो। दूसरा तरीका है कि आप रिवाइज करने के लिए इसको बेस लेकर एक बार नज़र से निकाल कर फिर से एक फ्रेश लिख के देखो। राइटिंग प्रैक्टिस भी होते रहेगा उससे, जितना लिखते हो उतना दिमाग में बैठता है, उससे स्पीड भी बनता है। तो रिवाइज करना आपको इंश्योर करना है कि यहाँ पे जो मार्किंग किया सारी गलतियाँ, सारे क्वेश्चन नंबर, सारे कॉन्सेप्ट्स एक बार देख लिए गए हैं।
इसके बाद थर्ड नंबर आपको अब डेडिकेटेड टाइम जो देना है वो एमसीक्यूज़ को देना है। एमसीक्यूज़ आपके लिए थर्टी परसेंट मार्क्स का वेटेज रखता है। तो आपको एमसीक्यूज़ कहाँ कहाँ से प्रैक्टिस करने हैं? आईसीएमआई मैट के सारे एमसीक्यूज़ प्रैक्टिस करने हैं। सेकेंड नंबर आईसीएमआई से भी रिसेंट में एक एमसीक्यू बैंक आया है, उसको प्रैक्टिस करना है। अगर कोई सब्जेक्ट ओल्ड सिलेबस से कंटिन्यू हो रहा है तो ओल्ड सिलेबस में आप सर्च करोगे तो बिट क्वेश्चंस बोल के आएगा, तो उसका एमसीक्यू करना है। और आपको जितने भी मॉडल क्वेश्चन पेपर्स मिले हैं, पास्ट ईयर पेपर मिले हैं, उनके भी एमसीक्यूज़ देखने हैं। तो ये सारे एमसीक्यूज़ आपको करने हैं, जो रिपीट होंगे उसको छोड़ देना है, या रिपीट को भी देखोगे तो रिवाइज हो जाएगा। और एमसीक्यू कैसे करना है, समरी नोट्स पढ़ के खुद से अटेम्प्ट करना है, जिसमें फंसोगे उसको सर्कल करना है, और उस सर्कल वाले में क्या आंसर सही है गलत है उसको थोड़ा सा पढ़ के डिसाइड करके कंक्लूड करना है। जहाँ पे डाउट हो वहाँ पे इंस्टीट्यूट को जिता देना है। अगर आप फंस जाते हो, कोई भी दिक्कत आती है एमसीक्यू सॉल्व करने में और आप हमारे स्टूडेंट हैं, तो आप भर भर के मेरे से क्वेश्चन पूछिए, लेकिन मेरे से खाली मेरा एमसीक्यू टेस्ट मत लीजिए, आप अपना क्वेश्चन के साथ अपना सॉल्व किया हुआ आंसर भी मुझे भेजिए। मैं जैसे समय मिलेगा आपको रिप्लाई कर दूंगा, तो आपको भी तसल्ली हो जाएगी। बहुत बच्चे बोले सारा ही एमसीक्यू आप करा दीजिए, भैया आप समय लिमिटेड है, बीस बार तो संभव नहीं हो पाया, बट मैं कोशिश कर रहा हूँ कि एक एमसीक्यू बैंक <coughs> जो जो सब्जेक्ट मैं पढ़ाता हूँ वो सारा बना के आपको दे दूँ जल्दी से जल्दी। अगर आएगा तो एक दो दिन में आपको पता चल जाएगा, विद इन दिस वीक, ठीक है। कोशिश कर रहा हूँ, ये ऑलरेडी एट्टी नाइन्टी परसेंट हो चुका है, कोशिश कर रहा हूँ कमिंग वीक में ही आपको मिल जाए, ठीक है। तो आप उससे भी देख के कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास ये सारे रिसोर्सेज आप वहाँ से भी कर सकते हैं। तो ये एमसीक्यूज़ पे डिवोटेड टाइम देना है आपने ना। अगर ट्रेंड एनालिसिस किया है तो आपको समझ में आया है कि कुछ कुछ सब्जेक्ट में ना थ्योरी पढ़ना पड़ता है, चाहे वो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हो, ठीक है। और कोई प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो उसमें कोई थ्योरी करना है तो थ्योरी सब्जेक्ट में कोई प्रैक्टिकल करना है। तो कुछ ऐसा थ्योरी इन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स जो आपको लगता है कि किसी एक दो चैप्टर का कर लेने से थोड़ा सा अच्छा रहेगा या किया हुआ है, तो उसका एक फोकस रिवीजन करना है, क्योंकि इसको अगर डिवोटेड टाइम नहीं दोगे ना तो ये एग्ज़ाम होगा नहीं, आप लोग रिस्क करके चले जाओगे। तो ये टाइम अब इसको जाना चाहिए, ओके। और ये पूरा करने के बाद तक आप सीक्वेंस एक बनाएंगे। कैसे? जैसे अगर आपका पेपर मान लीजिए जो भी एग्ज़ाम डेट में चालू हो रहा है वो पेपर नंबर फोर से चालू हो रहा है, और पेपर फाइव से चालू हो रहा है, फाइव सिक्स सेवन एट आप एग्जाम दे रहे हो। For example try to understand कि ये एग्जाम का सीक्वेंस आपका, तो इस एग्जाम सीक्वेंस का है, तो आप ये जब एमसीक्यू रिवाइज करोगे लास्ट टेन डेज में, तो आप उल्टा में पढ़ोगे, पहले एट का, फिर सेवन का, फिर सिक्स का, फिर फाइव का, समझ गए। तो रूटीन जो बनाओगे वो सीक्वेंस में अपोजिट ऑफ एग्जाम रूटीन बनाओगे। मतलब ऐसा नहीं कि पहले फाइव पढ़ा, फिर सिक्स पढ़ा, फिर सेवन पढ़ा, फिर एट पढ़ा, फिर क्या होगा, फिर फाइव पढ़ना पड़ेगा, दो बार पढ़ना पड़ जाएगा और टाइम कम पड़ जाएगा। तो अपोजिट ऑफ एग्जाम रूटीन बनाने से क्या होगा, एट पहले पढ़ लिया, फिर सेवन पढ़ लिया, फिर सिक्स पढ़ लिया, फिर फाइव पढ़ लिया, एग्जाम दे दिया। फिर सिक्स के लिए टाइम ऐसे ही कम बचने वाला है क्योंकि एग्जाम के बीच में आपको गैप कम मिलता है, तो आपका जो लास्ट पढ़ा होगा वो ज़्यादा याद रहेगा। उस ऑब्जेक्टिव से हम लोग routine opposite of exam routine बना के पढ़ेंगे, राइट। तो इस स्ट्रेटजी को फॉलो करोगे तो अब क्या होगा, एमसीक्यू से अपने आप सारा चैप्टर्स का रिवीजन, एमसीक्यू जितना सॉल्व करोगे, सारा चैप्टर का कॉन्सेप्ट, सारा प्रैक्टिकल सब खुल खुल के दिमाग में आ जाएगा और मज़ा आ जाएगा आपको पढ़ते पढ़ते। पर प्रोवाइडेड आप एमसीक्यू खुद से अटेम्प्ट करोगे तो। आंसर नहीं मिलेगा तो मचलन होगी, आपको लगेगा कहाँ से आंसर लाऊंगा, और ये नहीं कि फट से मुझे भेज दिया, खुद से अटेम्प्ट करके आंसर खोजोगे, ठीक है। सब पीडीएफ वीडीएफ जुगाड़ कर लो, सब गूगल में सर्च कर करके आंसर निकाल सकते हो, चैट जीपीटी से आंसर पूछ सकते हो, बहुत सारा तरीका, मजा करके एकदम है ना, एक एक्टिविटी की तरह इसको पढ़ना है, ऐसे नहीं कि परेशान होते रहना है, राइट। जो बच्चे ये सब स्ट्रेटजी को फॉलो नहीं कर रहे हैं वो एक चक्रव्यूह में फंसे हुए हैं, वो है मैराथन वीडियोस देखने का चक्रव्यूह। तो प्लीज़ उसको स्टॉप कर दीजिए, उसको देख के बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा। वो तभी देखिए, उसी पोर्शन का देखिए जहाँ पे आप फंस रहे हैं। आपको करना है जो मैंने आपको बताया, मैराथन वीडियोस उसी पोर्शन के लिए है जहाँ पर आप अटक चुके हैं, एकदम भूल चुके हैं, या फिर जहाँ पढ़े थे वहाँ पे क्लियर नहीं हुआ तो दूसरे और सर का देख लिया, उस तरह से मैराथन को हैंडल करना है। बहुत समय पहले पढ़े थे, एकदम ब्लैंक हो गए, तब देखना है। बट जो चीज़ अभी फ्रेशली ताज़ा ताज़ा है उसमें ये सब स्टेप्स ज़्यादा लगाना है, ना कि मैराथन वैराथन खाली देखते रहना है। मैराथन के मेरा प्रोसेस का पार्ट ही नहीं है। मैराथन तब है जब समरी नोट्स बनाते समय लग रहा है कि यार कुछ याद ही नहीं आ रहा वो वाला चीज़ का, तो एक बार मैराथन देख लिया तो याद आ गया। मैराथन उनके लिए जिनका घर में भौकाल मचा हुआ है, एकदम तबीयत वबीयत सबका ख़राब है और दिमाग कॉन्सेंट्रेट कर नहीं पा रहा खुद से, तो मैराथन चला लिया तो something is better than nothing हो जाएगा। बट मास के लिए मैराथन वीडियोस नहीं होता है, आप गलत तरीके से प्रिपेयर कर रहे होते हैं, इसलिए मैराथन आपको पास नहीं करा सकता। मैराथन बस आपका समय को यूटिलाइज कर सकता है अगर आप खुद से नहीं कर पा रहे हैं तो।
तो यही है गाइस, इतना ही आपको अभी बताना था। अभी आप बस एग्ज़ाम डेट के हिसाब से उल्टा रूटीन बनाकर ये चार चीज़ पे काम करिए और फिर डे बिफोर एग्ज़ाम के लिए तैयार होइए। Day before exam strategy video अलग से आएगा, उसमें अलग से आपके साथ बात करेंगे कि आपको क्या करना है, कैसे करना है, राइट। हमारे साथ जो बच्चे मॉक टेस्ट सीरीज़ में जुड़े हुए हैं उनका तो बहुत ही गजब प्रिपरेशन हुआ है इस बार। अभी उनके साथ हम लोग अलग से लाइव सेशन लेते हैं, वो अलग से लेंगे, उनको वापस से ये सब चीज़ और अच्छे से और डिटेल में समझाएंगे। और आप भी अगर मॉक टेस्ट सीरीज़ ही दे रहे थे और वीडियो देख लिए तो कोई नहीं है, अभी आपको एक बार एडवांस में सब कुछ पता चल गया है, बाकी का ज्ञान और लाइव सेशन में मिलेगा। Thank you so much. और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर एक बहुत इंपॉर्टेंट डेट है। And what is that date? Kolkata में पहली बार एसजेसी ऑर्गेनाइज कर रहा है एक सेमिनार जिसका नाम है CMA पासिंग फॉर्मूला। ये सेमिनार सुबह 10 बजे से शाम को 6 बजे तक चलने वाला है और आपकी लाइफ का एक लाइफ टर्निंग एक्सपीरियंस होने वाला है in the sense of your academics of CMA course. तो इस सेमिनार में जितने भी जितने भी CMA पास करने के सीक्रेट्स हैं, जो जगह जगह अलग अलग वीडियोस में अलग अलग क्लासेस में बताए हुए होते हैं, उन सबको इकट्ठा कर दिया गया है कि आप इजीली CMA पास कर जाएं, तो इजीली पास CMA. दूसरा, हमारे कुछ CMA के अचीवर्स हैं जिन्होंने लाइफ में कुछ तगड़ा किया है, उनसे आपको मौका मिलेगा लाइव मिलने का, जो कि बहुत कम अपॉर्चुनिटी आपको मिलता है, खाली वीडियो में आप देखते रहते हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग, आप अपने ही बंधुओं से नेटवर्क कर पाओगे, जिससे कि आपके भी कुछ दोस्त तो बने। ये ऑनलाइन क्लासेस में अकेले बैठे बैठे खाली अकेले के साथ ही रह गए हो, मैं और मेरी तन्हाई, है ना। उस तन्हाई को दूर करना है तो ये नेटवर्क करने ज़रूर आइएगा। नेटवर्क में वो सब गुलछड़े उड़ाने का काम नहीं होगा, वो डिज़ाइन डिज़ाइन नेटवर्किंग है। आपको बड़ा मज़ा आएगा, एक लाइफ टर्निंग एक्सपीरियंस होगा। बुकिंग्स वुकिंग्स हम लोग कर चुके हैं आपके भरोसे। सेमिनार अभी के लिए फ्री है, ऐसे फीस होना चाहिए। हम लोग जिस मेहनत से करा रहे हैं वैसे पूरा दिन का कम से कम ढाई हज़ार रुपया, ठीक है। हमारा कॉस्ट ही पर हेड लगने वाला है हज़ार रुपया, पर हेड हज़ार रुपया हमारा कॉस्ट लगने वाला है, बट आपके लिए क्या है, फ्री है। आप सेमिनार में ज़रूर आएँ। कोलकाता में रहते हैं, हावड़ा में रहते हैं तो आना ही आना है। आसनसोल दुर्गापुर वाले टिकट कटाएं, बर्धमान वाले टिकट कटाएं, जो आसपास हैं आ सकते हैं, ज़रूर आपको आना है। रांची, जमशेदपुर, धनबाद, ठीक है, इधर सिलीगुड़ी, गुवाहाटी, असम से भी कोई लोग जो और दूर में रहते हैं, अगर आप हो सके तो ये डेट को लॉक करके टिकट्स बनाएं, कोलकाता आएँ, कोलकाता भी घूमें, है ना। ये समय में कोलकाता में बहुत बाहर रहती है और ये सेमिनार में ज़रूर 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 पार्टिसिपेट करें। लिमिटेड सीट्स हैं, बहुत ज़्यादा बड़ा हॉल नहीं लिया है, जिससे कि हम सब कनेक्टेड रहें और मज़े करें, है ना। और बाकी अगर आप इस सेमिनार में वॉलंटियर भी बनना चाहते हैं जिससे कि सेमिनार और बेटर हो पाए, तो एसजेसी में कांटेक्ट करें। हम आपके साथ जुड़ के एक बहुत भयानक बड़ा सेमिनार करना चाहते हैं। चलिए, thank you so much, will see you soon. ये सेमिनार सबके लिए, एसजेसी स्टूडेंट के लिए ऐसा नहीं है, फाउंडेशन इंटर फाइनल कोई भी CMA पढ़ रहा हो, CMA पढ़ रहा हो उसके लिए है, बस सीधा सा बात है, CMA पढ़ रहा हो उसके लिए है। ओके।